का जिक्र है कि एक गांव में Motu और patlu नाम के पति पत्नी रहा करते थे। Motu एक पुलिस वाला था और बहुत ज़्यादा काबिल था। Motu अपनी एक खबरी जिसका नाम नायरा था उससे बहुत प्यार करता था और उसी से ही शादी करना चाहता था। ऐसे ही धीरे धीरे समय बीत रहा था और एक दिन
patlu, तुम अगर यूनिफॉर्म पहनती हो तो इसका ये मतलब नहीं कि तुम मेरा पति बन जाओगी। पत्नी हो पत्नी बनकर रहो, जाकर नाश्ता बना कर लाओ। और हाँ, ज़्यादा नाश्ता बनाना, टिफिन भी पैक करके देना, दो लोगों का खाना एक्स्ट्रा डालना, मेरे कुछ दोस्त भी मेरे साथ खाएंगे। काम चोर कहीं की।
पता नहीं ये मुझसे हमेशा क्यों लड़ते रहते हैं। नाश्ता तो बन गया, टिफिन भी पैक हो गया, अब जाकर इन्हें देती हूँ, नहीं तो फिर से बातें सुनाने लगेंगे मुझे। ये लीजिए, नाश्ता बना दिया है, हलवा पूरी भी और छोले भी है इसके अंदर, बाकी अचार और चावल भी रखे हैं, याद से खा लीजिएगा। अब मैं जाती हूँ। और ऐसे ही दोनों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। Motu अपनी लवर नायरा के पास आ जाता है।
अरे वाह नायरा, क्या लग रही हो इस ड्रेस में, तो तुम बहुत सुंदर लगती हो, पटाखा लग रही हो पटाखा। चलो आओ हम कहीं आउटिंग पर चलते हैं, फिर शाम को ही वापस लौटेंगे। आज हम बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे।
आया बड़ा, ये अच्छा हुआ ना, इसे अच्छे से बुद्धू बना रही हूँ। सारे महंगे महंगे गिफ्ट्स लेती हूँ इससे, बहुत जल्द इसका घर अपने नाम करवा लूंगी, उसके बाद इसे छोड़ दूंगी, फिर मैं अपने ताते के पास चली जाऊंगी हमेशा हमेशा के लिए। ऐसे ही धीरे धीरे समय बीत रहा था और फिर एक दिन, सुनिए जी, मुझसे मेरी एक सहेली बड़े दिनों से कह रही है कि मैं उससे मिलने जाऊं। वो एक लड़की को पसंद करती है, बस उसी से ही मिलवाना चाहती है। अगर आप कहो तो आज मैं उसकी तरफ चली जाऊं।
ये कैसी अजीब और बुरी सहेली है तुम्हारी, लड़कों के साथ दोस्ती है उसकी, कोई ज़रूरत नहीं उसके पास जाने की। अच्छा ठीक है ठीक है, चली जाना, लेकिन हाँ जल्दी वापस आ जाना, फिर सबसे कहती फिरोगी मेरा पति बहुत जालिम है, मेरा पति बहुत जालिम है। अब जाओ यहाँ से।
और उसी दिन दोपहर को ही patlu अपनी सहेली नायरा से मिलने चली जाती है। अरे नायरा, तू तो मुझसे कह रही थी कि तू अपने बॉयफ्रेंड से मुझे मिलवाएगी, लेकिन यहाँ पर तो कहीं भी तुम्हारा बॉयफ्रेंड नजर नहीं आ रहा। अरे हाँ, उसने तो कहा था कि वो आने वाला है, लेकिन आया नहीं। बड़ा अकड़ू है, तुम्हारे ही डिपार्टमेंट का है। उससे लगता है मैं उस पर अपनी जान देती हूँ, लेकिन उसे नहीं पता कि उसे बुद्धू बना रही हूँ। और तुम्हें पता है उसकी पत्नी भी पुलिस वाली है। तो बस बहुत जल्द उसका घर अपने नाम करवाना चाहती हूँ। सुना है बहुत महंगा घर है उसका। फिर उसके बाद उसे मैं छोड़ दूंगी। बस अभी शॉपिंग वगैरह करवा देता है, खाना वगैरह खिला देता है।
अच्छा मेरी बात सुन, मैं अब अपने दोस्तों के पास जा रहा हूँ, फ़ोन कर करके मेरा सर मत खा जाना। मैं आ जाऊँगा शाम को, देर से ही आऊँगा, तुम खाना खा के सो जाना।
जी ठीक है, मैं नहीं करती आपको डिस्टर्ब, ना ही आपको फ़ोन करूँगी। आप चिंता मत करो, आप अपने फ्रेंड्स के साथ चिल करो, मैं अपनी फ्रेंड की तरफ जा रही हूँ, मैं अभी वापस आ जाऊँगी।
वैसे मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारी टांगें बहुत लंबी होती जा रही है, इनका कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। मैं अभी लेट हो रहा हूँ, वापस आकर तुमसे इस बारे में बात करूँगा, आखिर तुम्हें हो क्या गया है।
उसके बाद Motu और patlu दोनों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं और शाम होने के करीब ही patlu Naira के घर पहुंच जाती है। अरे अच्छा हुआ तुम जल्दी आ गई, बस मेरा बॉयफ्रेंड भी आने ही वाला है, अभी मिलके ही जाना। नायरा patlu को बताने लगती है कि Motu उसका बॉयफ्रेंड है, लेकिन patlu को तो जैसे सांप ही सूंघ गया था और Motu तो मरने के करीब था।
प-, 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 patlu, तुम, तो, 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 तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम तो अपनी फ्रेंड के पास जा रही थी।
क्या हुआ, मुझे देखकर इतना बौखला क्यों गए? मुझे तो पहले दिन से ही तुम पर शक था और नायरा ने जब मुझसे कहा था कि उसकी पत्नी भी पुलिस वाली है तब मुझे यकीन हो गया था। बस मैं तुम्हें रंगे हाथों पकड़ना चाहती थी। अब तुम इसी नायरा के साथ ही रहना, उस घर में दोबारा कभी कदम मत रखना।
यार बाहर वाले के चक्कर में घर वाले भी हाथ से गए। नायरा ने तो उसी वक्त मुझे घर से धक्के देके निकाल दिया था कि किसी बेघर के साथ मैं शादी नहीं कर सकती। मैं तो अपना घर का रहा ना बाहर का रहा।
एक दफ़ा का जिक्र है कि एक गांव में पतलू नाम का लड़का रहा करता था। पतलू बहुत गरीब था लेकिन बहुत ज़्यादा हैंडसम भी था। गांव की सारी लड़कियां पतलू पर अपनी जान देती थी और उन्हीं लड़कियों में Motu भी शामिल थी। Motu भी पतलू से बहुत प्रेम करती थी, लेकिन पतलू किसी भी लड़की को घास तक नहीं डालता था। Motu बहुत अमीर लड़की थी। ऐसे ही धीरे धीरे समय बीत रहा था और एक दिन, अरे Motu बेटा, तुम्हारा रिश्ता आया है, बहुत अमीर लड़का है, पढ़ा लिखा भी, तुम उससे मिल लेना, फिर हमें बताना। अरे बाप रे, अब तो मेरे रिश्ते आने लगे हैं, लेकिन मेरे दिलो दिमाग में तो पतलू बसा हुआ है। मुझे पतलू को जल्दी बताना होगा कि मैं उसे प्रेम करती हूँ और फिर मैं पतलू के बारे में घर वालों को बता दूंगी और हम शादी कर लेंगे। फिर Motu पतलू के पास जाती है, उसके पास जाकर उसे बात करती है। एक्सक्यूज़ मी, तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, ये कोई मजाक है क्या? तुमने अपनी शक्ल आईने में देखी है? तुम्हारी मूछें हैं, तुम कहीं से भी लड़की नहीं लगती और तुम्हें लगा कि मैं तुम्हें एक्सेप्ट कर लूँगा सिर्फ इसलिए कि तुम बहुत पैसे वाली हो। कभी नहीं, मैं तुम्हें रिजेक्ट करता हूँ Motu. लेकिन पतलू, मुझे होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मैं तुम्हारे बगैर मर जाऊंगी, मैं नहीं रह सकती तुम्हारे बगैर। तो डार्लिंग मर जाओ ना, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरी एक बात याद रखना, मैं किसी बहुत सुंदर और बहुत अमीर लड़की से शादी करूँगा। आई बात समझ? कम से कम उसकी मूछें नहीं होगी तुम्हारी तरह। और वैसे भी तुम बहुत काली हो, तुम अपनी शक्ल आईने में देखो फिर मेरे पास आना। बाय। Motu का दिल बहुत बुरे तरीके से टूट चुका था, वो भी सिर्फ इसलिए कि उसका कलर थोड़ा सा ब्लैक था और उसकी मूछें थी। अब वो अपने दिल में ठान चुकी थी कि वो सबसे सुंदर लड़की बनेगी। ऐसे ही समय बीतने लगता है और एक दिन जब पतलू ऑफिस जा रहा था तो उसकी नज़र एक सुंदर सी लड़की पर पड़ती है। अरे बाप रे, ये लड़की कितनी सुंदर थी, इसे देख के तो मेरा दिल धड़कना ही भूल गया था। मैं इसी से शादी करूँगा। और उसने गुच्ची के कपड़े पहने हुए थे। वाह, ये तो कमाल हो गया। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और पतलू Motu को प्रपोज करने जाता है। सुनिए, मैं वो मैंने आपको कुछ दिन पहले देखा था, आप बहुत सुंदर हैं और मुझे बहुत पसंद है। Will you marry me? क्या आप मुझसे शादी करेंगी? ओह रियली, तुम मुझसे शादी करना चाहते हो? तुम्हें पता है मैं कौन हूँ? मैं वही Motu हूँ जिसे तुमने रिजेक्ट किया था। और वैसे पतलू, तुम जैसे फटीचर और gareeb लोगों से रिश्ता जोड़ना मैं नहीं चाहती। मैं किसी अमीर ज़ादे से शादी करूँगी जो मेरे स्टेटस का होगा। तुम जैसे gareeb लोगों को तो मैं नौकर रखती हूँ, वो भी माली या फिर वॉचमैन। अगर तुमने वॉचमैन बनना हो तो आ जाना। हाँ, मैं तुम्हें अपना ड्राइवर भी बना सकती हूँ, लेकिन तुमसे मैं शादी नहीं कर सकती। वो तुम ही थे ना जिसने मुझे रिजेक्ट किया था, आज मैं तुम्हें रिजेक्ट करती हूँ। तुम मुझे आज के बाद नजर मत आना। बाय।